नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। आज 21 फरवरी है और Lalu Yadav के लिए फैसले की घड़ी है। Lalu Yadav तो चारा घोटाले मामले में दोषी करार दिए ही गए हैं, लेकिन आज 21 फरवरी को उनके सजा का ऐलान होना है कि कितने दिनों तक Lalu Yadav को सजा होगा। आपको बता दें कि 5 से 7 साल तक Lalu Yadav को सजा हो सकती है, ऐसा कहा जा रहा है। आपको बता दें कि 4 मामले में Lalu Yadav रिहा हो चुके थे। पांचवा मामला और ये सबसे बड़ा मामला दुमका कोषागार से अवैध निकासी का जो है उसमें सबसे बड़ा मामला है। और इसमें इस बार Lalu Yadav जब पिछली बार 15 फरवरी को सुनवाई हुई थी तो उस वक्त वो दोषी करार दिए गए थे, जिसके बाद से जो है वो सीबीआई रिमांड में उन्हें कस्टडी में रखा गया। और आज 21 फरवरी है और उस दिन डेट दिया गया था कि 21 फरवरी को सजा का ऐलान होगा Lalu Yadav को लेकर कि कितने सालों की सजा Lalu Yadav को होगा। आपको बता दें कि फ़िलहाल जहां हम खड़े हैं अभी ये 10 सर्कुलर राबड़ी आवास है, जहां Lalu Yadav जब यहीं से निकलकर वो patna से ही 14-13 तारीख को वहां रांची के लिए रवाना हुए थे, राबड़ी आवास से ही निकलकर। उसके बाद 15 तारीख को उनके कोर्ट में पेशी थी, जिसके दौरान वो दोषी करार दिए गए, फिर कस्टडी में रखे गए। इसके बाद से Lalu Yadav फिर वापस patna नहीं आए। लेकिन देखिए कि 10 सर्कुलर राबड़ी आवास पर फिलहाल सन्नाटे में तब्दील है। किस तरीके से जो तमाम सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उसके अतिरिक्त कोई नज़र नहीं आ रहा है यहाँ, क्योंकि अमूमन जब Lalu Yadav होते हैं या हालांकि नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav और राबड़ी देवी वो भी यहाँ मौजूद हैं, लेकिन Lalu Yadav की बात करें तो Lalu Yadav को लेकर आज फैसला आने वाला है। 21 तारीख है आज और आज यह ऐलान हो सकता है, 5 से 7 साल की सज़ा का ऐलान किया जा सकता है कोर्ट की तरफ से। फिलहाल ये जो कहा जा रहा है उसके मुताबिक, लेकिन कितने साल की सज़ा होगी ये तो आने वाले वक्त में कुछ ही घंटों में पता चल जाएगा कि कितने देर बाद कितने दिनों की सज़ा Lalu Yadav को होगी। लेकिन उससे पहले किस तरीके का नज़ारा राबड़ी आवास पर है जो आप देख रहे हैं, फिलहाल Rabri House पूरा सन्नाटे में तब्दील है और आज Lalu Yadav के लिए बड़ा दिन भी कह लें, क्योंकि कई घ-, अब कुछ ही घंटों के बाद उनको फैसले की घड़ी आ जाएगी और वो फैसला भी आ जाएगा कि आखिरकार कितने साल Lalu Yadav को और जेल में रहना होगा। लंबे समय तक Lalu Yadav जेल में रहे, जेल के दौरान उनकी तबीयत खराब हुई, उसके बाद फिर वो दिल्ली गए। दिल्ली से में ही उस दौरान जब दिल्ली में उनका इलाज चल रहा था तो उस वक्त उनको बेल मिली और बेल मिलने के बाद फिर वो patna आए और patna आने के बाद जिस तरीके से फिर पांचवें पेशी की सुनवाई हुई, उसके बाद आज जब ये देखना है कि आखिरकार जब फैसला आता है तो Lalu Yadav को किस तरीके की सज़ा मिलती है, कितने सालों की सज़ा मिलती है, या जिस तरीके से Lalu Yadav की तबीयत ख़राब है तो देखना ये होगा कि क्या उनके इलाज की बेहतरी के लिए भी कुछ और किया जाएगा क्या। और भी अपडेट्स देंगे News4Nation के साथ। नमस्कार।